ढाई लाख करोड़ से बड़ा है भारत का एक्सपोर्ट। जी हाँ, आप भी सोच रहे होंगे कि ये क्या बोल रहे हैं। जी हाँ, नमस्कार, मैं नितिन दीक्षित स्वागत करता हूँ नई वीडियो में। सो आज हम बात करने वाले हैं भारत का जो ढाई लाख प्रतिशत एक्सपोर्ट बढ़ा है वो किस प्रोडक्ट में बढ़ा है? वो बढ़ा है पेट्रोलियम में। जी हाँ, पेट्रोलियम जो हमारे देश में होता ही नहीं है और जो बिल्कुल ना के बराबर होता है। कैसा हुआ, ऐसा कैसा हुआ? और सारे यूरोपियन कंट्री में बहुत सारी करीब पंद्रह एक कंट्री जहाँ पर भारत ने पेट्रोल एक्सपोर्ट किया, तो ये कैसे पॉसिबल हुआ? ये हुआ इस प्रकार की रशिया यूक्रेन वार में हमारा जो भारत का सिस्टम था वहाँ पर हम लोगों ने कभी भी किसी देश का पूरा साथ देना और किसी को अलग कर देने का सिस्टम नहीं था। तो उसी रणनीति के तहत रशिया हमारा काफ़ी अच्छा दोस्त रहा है और यूक्रेन रशिया के वार के चलते हुए यूएसए ने बहुत सारे प्रतिबंध लगाए, सारी यूरोपियन कंट्रीज, यूके सब एक साथ हो गए और रशिया को अलग कर दिया और उसका इवन स्विच पेमेंट सिस्टम भी काफ़ी उन्होंने बंद कर दिया। तो भारत से मैत्री होने के कारण रशिया ने पूरा उसका जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो यूरोप को देता था वो सब भारत ने इंपोर्ट किया और यहीं से इसको री एक्सपोर्ट करके यूरोपियन कंट्रीज तक पहुंचाया। तो इसमें रशिया की एक बहुत बड़ी कंपनी और हमारे देश की जानी मानी कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की जो रिलायंस पेट्रोलियम है, उन लोगों ने इस पूरे सिस्टम को डेवलप किया और जितना भी रशिया से प्रोडक्ट आया पेट्रोलियम प्रोडक्ट, वो उन्होंने यहाँ से री एक्सपोर्ट किया जहाँ जहाँ पे आ, ये पेट्रोलियम प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं थे या प्राइजेस उनको कम ज़्यादा मिले थे। हमें काफ़ी सस्ता मिल रहा था रशिया से और हम लोग उसे री एक्सपोर्ट कर रहे थे। अब इसके फ़ायदे तो ये हुए कि जो प्रोडक्ट हमने कभी बनाए नहीं है वो हम जब एक्सपोर्ट करने लगेंगे तो ऑब्वियसली इतना परसेंटेज बढ़ना है, जबकि हमारे देश का अगर हम एक्सपोर्ट परसेंटेज देखें तो दो परसेंट के आसपास है। बट जब कोई ऐसा प्रोडक्ट जो हमने कभी बनाया ही नहीं है और वो ढाई लाख प्रतिशत की वृद्धि कर लेगा तो उसको ऐसा ही पॉसिबल होगा कि हम किसी और देश से प्रोडक्ट लेकर उसको री एक्सपोर्ट करेंगे। सो, ऐसा काम बहुत सारे देशों में होता है जहाँ पे बैन लग चुका होता है। जैसे मान लीजिए एग्जांपल के तौर पर भारत पाकिस्तान का ट्रेड बंद है, बट बहुत सारे प्रोडक्ट इंडिया के भी पाकिस्तान में यूज़ होते हैं और पाकिस्तान के भी इंडिया में यूज़ होते हैं। तो वो इसी प्रकार से होते हैं कि कोई बीच वाली कंट्री होती है जहाँ पर वो दोनों प्रोडक्ट अपना इम्पोर्ट करते हैं और वहाँ से फिर एक्सपोर्ट करते हैं एक दूसरे की कंट्री को। एग्जाम्पल के तौर पे यूएई में बहुत सारे प्रोडक्ट पाकिस्तान के आते हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट इंडिया के भी आते हैं। अब यहाँ से हम लोग पाकिस्तान भी एक्सपोर्ट करते हैं जो प्रोडक्ट पाकिस्तान का रिक्वायरमेंट है, और बहुत सारे प्रोडक्ट जो पाकिस्तान को इंडिया का रिक्वायरमेंट है पाकिस्तानी प्रोडक्ट। तो उसमें बस ये लेबलिंग चेंज हो जाती है और मैन्युफैक्चरिंग वगैरह चेंज होती है कि हाँ भाई ये दुबई का बनाया हुआ प्रोडक्ट है या दुबई की अवेलेबिलिटी वाला प्रोडक्ट है तो इसको यहाँ से हम लोग एक्सपोर्ट करके देशों में भेजते हैं। तो ये एक अलग तरीका है इंपोर्ट एक्सपोर्ट में एंट्री करने का और अपने बिज़नेस को बढ़ाने का कि जब आप किसी चीज़ को प्रोडक्ट बनाते नहीं हैं, आप कोई प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर नहीं करते हैं तो कैसे आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट में घुस सकते हैं या कैसे इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस डेवलप कर सकते हैं। तो ये एक ऐसा तरीका है कि आप अपना एक चैनल बनाएँ, जैसे बहुत सारे प्रोडक्ट चाइना से ऑल ओवर वर्ल्ड जाते हैं, लेकिन वो चाइना एक्सपोर्ट नहीं करता है, हो सकता है कि वो दुबई एक्सपोर्ट करता है। दुबई इतना बड़ा हब क्यों बना हुआ है यहाँ यूएई? हम लोग यहाँ पे करीब 20 कंट्री से एक्सपोर्ट करते हैं और री एक्सपोर्ट करते हैं। तो मान लीजिए कोई ऐसा प्रोडक्ट है, मान लीजिए इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स जो चाइना के यहाँ पर आते हैं, वो किसी देश में बैन है या उस पर ड्यूटीज़ लग रही है, तो वो यहाँ पर आते हैं, उनका ब्रांडिंग चेंज होता है और फिर वो री एक्सपोर्ट होते हैं अलग अलग देशों में। अब जैसे मान लीजिए दुबई का यानी यूएई का जहाँ पे ट्रेड फैमिलियर है, यानी जहाँ पे हमने ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर रखे हैं तो वहाँ पर टैक्सेस नहीं लगते हैं। एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें जो भी बिज़नेस व्यापारी, जो भी बिज़नेस में एंट्री करना चाहते हैं वो एंट्री कर सकते हैं। आपके पास एक कैपेबल अमाउंट होना चाहिए और एक रिसर्च टीम होना चाहिए कि कौन सा प्रोडक्ट कहाँ से आ सकता है, कौन सा प्रोडक्ट कहाँ जा सकता है, कहाँ पर बैन लगा है, कहाँ पर नहीं बैन लगा है। हम वहाँ से प्रोडक्ट इंपोर्ट करके यहाँ पर दुबई में इंपोर्ट कर सकते हैं, यूएई में इंपोर्ट कर कर यहाँ से री एक्सपोर्ट कर सकते हैं जिस कंपनी में उसकी डिमांड है। तो एक सीधा सीधा एग्जांपल मैंने आपको भारत और पाकिस्तान का दिया जो कि <clears throat> आपस में उतने अच्छे फ्रेंडली नहीं है और उनका एक्सपोर्ट रेट भी बंद है। तो इस प्रकार के प्रोडक्ट यहाँ से काफ़ी इजीली किए जा सकते हैं और काफ़ी फ़ायदा कमाया जा सकता है। तो जो भी एक्सपोर्टर या जो भी <clears throat> business व्यापारी इस प्रकार का बिजनेस देख रहे हैं और दुबई में आकर बिजनेस करना चाहते हैं तो वो हमारे साथ जोड़ सकते हैं। तो जैसा कि आपने देखा, भारत ने ढाई लाख प्रतिशत एक्सपोर्ट बढ़ाया पेट्रोलियम में, तो हम भी मिलकर कुछ अच्छा कर सकते हैं।